बिस्मिल्लाहिर्राह्मानिरहीम, अस्सलामौलैकूम आज हम ओरिंज स्वील्ड जैली बनाएंगे जो बच्चों को बहुत पसंद है और बड़ों को भी पसंद है आप इसको जरूर बनाईएगा चलिए बनाना शुरू करते हैं इनका हम जूस निकाल लेंगे शूगर छे खाने के चमचे चाहिए इसको मैंने पीस कर आइसिंग शूगर में तबदील कर लिया है कॉर्ण फ्लॉर धाई खाने के चमचे नारियल का बुरादा चार खाने के चमचे ग्रीन फूट कलर हाफ चुटकी हिन्नू का जूस मैंने निकाल लिया है हमारी त्यारी मुकमल हो गई है चलिए औरिंग स्वीट जैली बनाना शुरू करते हैं एक पैन लिया है और उसके अंदर हमने औरिंग जूस टाल दिया है स्लो फ्लेम पर अब हम इसमें आइसिंग शूगर शामिल करेंगे इसको आइस्ता इस्ता से मिक्स कीजिए अब इसमें कौन फ्लॉर शामिल कर दीजिए स्लो फ्लेम पर चमच हिलाते चले जाएं चमच बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए इसको मुसल सल चमच को चलाते रहें यह देखिए हमारी जेली त्यार हो गई है बस इस तरह जो भी इस तरह हो इसको तार लीजिए जब हम इसे एक दिश में निकाल लेंगे मैंने इसे डिश में निकाल लिया है अब चार से पांच घेंटे इसे फ्रीज में रख देंगे इसे फ्रीज में रखे हुए चार घेंटे हो चुके हैं चलिए अब हम इसकी कटिंग करते हैं साइट से इसकी कटिंग कर लीजिए अब इसके छोटे छोटे पीसिस कर लेंगे इस तरह स्मॉल पीसिस में इसकी कटिंग कर ली है धाने में मज़ेदार और बच्चों की पसंद जेली की कटिंग हो चुकी है अब इसे हम कोकोनट लगाएंगे थोड़े से नारियल के बुरादे में ग्रीन फूट कलर शामिल कर लिया है और बाकी नारियल का बुरादा वाइट रहने दिया है अब जेली के एक पीस को हम नारियल का बुरादा दोनों तरफ लगा लेंगे देखिए नारिल का पुरादा हमने दोनों तरफ लगा लिया है अब हम जेली के पीस पर वाइट कोकोनेट लगाएंगे ये देखिए ये वाइट कोकोनेट भी हमने लगा लिया है इस तरह बाकी पीस पर वाइट कोकोनेट लगा लीजिए हमारी औरंज स्वीर जेली तयार है अगर आपको मेरी डिश पसंद आई है इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अला हाफीज